Hello friends, welcome back to my channel. 2022 finish हो चुका है, 2023 स्टार्ट हो गया है। तो मैंने सोचा ये नया साल क्यों ना कुछ मीठे के साथ शुरू की जाए। So first of all happy new year to all. तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले क्या करना है, एक पैन लेना है, उसमें मैंने यहाँ पे 1 कप मिल्क लिया है। इसके बाद 1/4 कप उसी कप से मैंने बारीक पिसी हुई शुगर ऐड की है। अगर आपके पास बड़ी मोटी चीनी है तो उसको आप ग्राइंड कर लीजिए, उसका पेस्ट बना करके इसमें ऐड कीजिएगा। और इसके बाद मैंने यहाँ पे 2 कप मैंने यहाँ पे मिल्क पाउडर लिया है, लेकिन इसमें थोड़ा थोड़ा करके मैं अपने मिल्क पाउडर को इसमें ऐड करूँगी। गैस का जो फ्लेम है बिल्कुल स्लो रखना है और इस तरीके से स्टर करते रहना है। इसे एक साथ डाल देंगे तो इनकी जो हमारे जो मिल्क पाउडर होता है उसमें गुठलियाँ बन जाती हैं और अच्छे से वो मिक्स नहीं होता है। तो इसके बाद मैंने इसमें ऐड किया है कार्डमम पाउडर। इससे क्या होता है, इसकी खुशबू बहुत अच्छी आती है। साथ ही इसमें मैंने ऐड किए हैं बहुत सारे ड्राई फ्रूट्स। आप चाहें तो ड्राई फ्रूट्स को स्किप कर सकते हैं, लेकिन मुझे बहुत पसंद है तो मैंने इसमें बादाम, काजू, पिस्ता सभी को ग्राइंड करके इसमें ऐड कर दिया। तो इसको हम 6 टू 7 मिनट के लिए इसी तरीके से स्लो गैस पे इसको स्टर करते रहेंगे। हम इसको तब तक स्टर करेंगे जब इसमें थोड़ी सी थिकनेस ना आ जाए, इसका एक डोसा ना बन जाए। ये देखिए थोड़ा सा चेंज हो गया है, तो इसमें इसका, इसका जो टेक्सचर है वो थोड़ा थिक हो गया है। थोड़ी देर के लिए हमने ये देखिए, ये बिल्कुल हमारी परफेक्ट कंसिस्टेंसी इसकी बन चुकी है। अब ये हमारा रेडी हो गया है, हमारा जो स्टफ़ है हमारा रेडी है। अब हमें क्या करना है, एक प्लेट लेंगे, उसमें हम बटर पेपर ऐड करेंगे। उसके बाद थोड़ा सा घी ऑयल लगा करके हमारी जो मिक्सचर था उसको ऐड कर देंगे, थोड़े से ड्राई फ्रूट ऐड ऑन करके 10 मिनट के लिए इसको फ्रिज में रखेंगे। और देखिए 10 मिनट के बाद आपकी मिठाई खोया वाली बर्फ़ी बनके तैयार है। बहुत ही ईजी और टेस्टी बनने वाली recipe है, आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। सो फ्रेंड, I hope आपको मेरी आज की recipe पसंद आई होगी। अगर आपको मेरी आज की recipe पसंद आई तो please do like, comment, share and don't forget to subscribe my channel. Then guys bye, take care, enjoy.